दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियोस देखा होगा तो आपको मालूम होगा बाईजूस के आखिरी के जो मैंने आपको तेरह मैचेस कवर करके दिए हैं उसमें से लगभग नौ मैचेस आपको अल्ट्रा मेगा क्लिप से करा के दिया हुआ है, यानी कि इसलिए आपको जिता करके दिया हुआ है। यानी कि बाईजूस के मैचेस मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। आज एक बार फिर से मैं trc vs jro के बीच होने वाले मैच के बारे में बात करूंगा। कौन सा बल्लेबाज आपको इस मैच से बेशक रन बना के देगा, बॉलिंग से विकेट लेके देगा, इस मैच का पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बेहतर क्या होगा, कौन सा ग्यारह प्लेयर्स को आपको अपनी टीम में रखना चाहिए जिससे कि आप स्मॉल लीग में अच्छी खासी विनिंग कर लो। जीएल में आपको कैसे रोटेशंस करना है, चेंजेस करना है, सभी चीजों के ऊपर बात करेंगे। बस आप चैनल के ऊपर नए आए हो, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपको टॉस हो जाने का लाइनअप आ जाने का आखिरी के पांच मिनट में हमारी फाइव टीम से जिस टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाने वाला हूँ, तब हमें Telegram Channel के ऊपर ज्वाइन होना पड़ेगा, जहाँ पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। Telegram Channel के ऊपर ही मैं अपने ग्यारह प्लेयर्स पूरे कैमरास को सभी चीजें टॉस हो जाने का सबसे पहले अपडेट कर देता हूँ। Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में सबसे ऊपर पिन किया हुआ, तो जाओ अभी कभी वहाँ पे ज्वाइन हो जाओ। वहीं पे मैं अपनी फाइव टीम से करूंगा जिस टीम से मैं खुद पैसे लगाने वाला हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन सी टीम है जीत सकती है। मैं आपको बता दूं टीआरसी की टीम ने आखिरी सीजन में जो अपने पांच मैचेस खेले, पांच के पांचों मैचेस जीत करके आ रही है। वहीं जेआरओ की टीम ने आखिरी सीजन में अपने जो पांच मैचेस खेले, सॉरी चार मैचेस खेले, उससे दो मैचेस जीत कर आ रही है और एक मैच हार करके आ रही है और एक मैच जो है नो रिजल्ट रहा है, यानी कि बारिश की वजह से अबेंडन किया है। तो टीआरसी की टीम को जीतने के चांसेस ज्यादा रहने वाले हैं। अब बात करें इस मैच के पिच रिपोर्ट की, तो जो मैच होने वाला है ये आपको केरला के मैदान के ऊपर देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे आपको लगभग लगभग वन फोर्टी फोर रन का एवरेज स्कोर आखिरी के तीन मैचेस में देखने को मिला हुआ है, यानी कि कहीं ना कहीं आपको अच्छे खासे रन बनते हुए नजर आ सकते हैं। अब बात करें एक प्ले के एनालिसिस पे, तो यहाँ से आपके लिए दो अच्छे ऑप्शन है, एक यहाँ से सचिन और दूसरा यहाँ से निखिल टी। निखिल टी की बात करें तो बहुत ज्यादा इसका एनालिसिस कहीं पे भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। इससे पहले इसने लिस्ट ए के लिए जितने भी मैचेस खेल रखे हैं वहां पे इसने आखिरी के जगह मैं सोलह मैचेस की बात करूँ तो इसका एवरेज जो है सिर्फ और सिर्फ ग्यारह का है। इसी वजह से मैं अपनी टीम में पिक करके नहीं चल रहा हूँ। इसका बल्लेबाजी ऑर्डर जो है काफी नीचे आखिरी सीजन में भेजा गया था। अगर इसको बल्लेबाजी में तीसरे चौथे या फिर ओपनिंग कराया जाएगा तो मैं इसी के साथ अपनी टीम में पिक करके चलने वाला हूँ। अभी जब तक बल्लेबाजी क्रम नहीं आ जाता कंफर्म वाला तब तक मैं सचिन के साथ जाऊंगा, जिसने आखिरी के जो अपने बारह मैचेस खेले वहां पे करीब करीब आपको दो सौ एक के करीब रन बना करके आ रहा है, यानी कि ठीक ठाक एवरेज विकेट कीपिंग से भी आपको पॉइंट्स दिला के जाने वाला है। उसका बल्लेबाजी ऑप्शन बात करो नंबर वन चॉइस रहेगा ये बसीस। अगर आप इस मैच के अंदर वन कैप फार्मूला स्मॉल लीग में जाने की सोच रहे हो या फिर ग्रैंड लीग में जाने की सोच रहे हो तो बिना कुछ सोचे बसीस के साथ जा सकते हो, जो कि आपको बल्लेबाजी में भी ओपनिंग करते हुए नजर आ जाएगा, प्लस आपको बॉलिंग से भी तीन से चार ओवर पूरा करेगा। और वन कैप फार्मूला जीएल स्मॉल लीग के लिए सभी जगह के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, क्योंकि आखिरी की जो इसने चौबीस मैचेस खेले हुए हैं वहां पे इसको छब्बीस विकेट भी मिले हुए हैं, प्लस चौबीस मैच के अंदर इसने चार सौ बावन रन के करीब रन भी बनाए हुए हैं, यानी कि बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों चीज से इसने काफी अच्छे पॉइंट्स लाए हुए, आपके लिए एक शानदार ऑप्शन रहेगा। उसके बाद मैं यहाँ से अपनी टीम में एस वी नायर के साथ जाऊंगा। एस वी नायर ने आखिरी की जो अपने सेवनटीन मैचेस के लिए वहां पे करीब करीब आपको थ्री एटी थ्री के करीब रन बना करके आ रहे हैं, यानी कि बल्लेबाजी से इसका भी एवरेज काफी अच्छा, आपको 24 के करीब का इसका भी एवरेज देखने को मिलेगा। आपके लिए एक शानदार ऑप्शन इस मैच के लिए बनने वाला है। उसके बाद यहाँ से और दो अच्छे ऑप्शन है, एक यहाँ से आपके लिए ए रमेश, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये ए रमेश ये वाला है कि बॉलिंग ऑप्शन वाला है। ए रमेश का रिकॉर्ड तो आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा, लेकिन कुछ कंफर्म नहीं है कि कौन वाला ए रमेश है, क्योंकि सेम एकदम एकदम सेम आदित्य रमेश नाम के दो प्लेयर्स का एनालिसिस मुझे मिला और एक का बहुत खराब है, एक का बहुत अच्छा है, इसी वजह से मैंने अभी तक अपनी टीम में पिक नहीं किया है। मैं ऐसे शिवाराज के साथ जाऊंगा। आखिरी के जो इसने नौ मैचेस के लिए वहाँ पे इसका एवरेज जो है सेवनटीन का एवरेज रहा है, तो आपके लिए एक शानदार ऑप्शन इस मैच के लिए बन सकता है और बल्लेबाजी क्रम भी इसका काफी शानदार, आपके लिए एक अच्छा पिक रहेगा। इसके अलावा अगर आप जाना चाहते हो तो यहाँ से वी वी श्री राग के साथ जा सकते हो, जिसका रिकॉर्ड अच्छा है। बाकी मैं इसको अपनी टीम में पिक इसलिए नहीं कर रहा हूँ, पहला रीजन है कि मुझे लगता है jro की टीम में मैच हारने वाली है और दूसरा रीजन है कि jro की टीम को से आखिरी सीजन है इसको सिक्स नंबर पे भी बल्लेबाजी के लिए कई मैचेस में भेजा गया था और बहुत कम मैचेस में ही इसको प्लेइंग इलेवन में भी मौका मिला है। वहीं ऑलराउंडिंग ऑप्शन की बात को नंबर वन चॉइस रहेगा जिसका नाम है वी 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 गोविंद गोविंद। अगर मैं वी गोविंद गोविंद की बात करूं तो आखिरी के जो इसने अपने सोलह मैचेस के लिए वहां पे सोलह मैच के तहत सोलह विकेट भी लेकर के आया हुआ है, प्लस सोलह मैच के तहत इसने करीब करीब आपको 216 के करीब रन भी बना करके आ रहा है, यानी कि बल्लेबाजी, गेंदबाजी और बॉलिंग तीनों से इसका रिकॉर्ड एकदम सेम टाइप का है और इसका रिकॉर्ड भी काफी अच्छा है। क्या बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों चीज भी करके देगा, इसी वजह से मैं अपनी टीम में पिक करके चल रहा हूं। लेकिन लेकिन एक चीज याद रखने वाला, आखिरी के जो इसने चार मैचेस खेले हैं, शुरू के मैचेस में बॉलिंग से मेन था, लेकिन आखिरी के जो चार बाईजूस के मैचेस में इसको खिलाया गया है, मुझे जहां तक याद आ रहा है वहां पे 187 रन बना करके आ रहा है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ बल्लेबाजी से भी अच्छा रिकॉर्ड है, बॉलिंग से सिर्फ और सिर्फ एक विकेट मिला। इसी वजह से मैं आपको कहूंगा इस सीजन में शुरू के मैचेस में एटलीस्ट ऐसा बैट्समैन अपनी टीम में लेने की ज्यादा कोशिश करना, क्योंकि बॉलिंग उतनी ज्यादा शायद ना मिले। आगे के प्लेयर्स की बात करूंगा उससे पहले बता दूं, विदिक टीम में करी इनिशियल टीम है, डेमो टीम बना के एक प्लेयर के एनालिसिस बताने के लिए। बाकी अगर आपका हमारी फाइव टीम से, जिस टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाने वाला हूँ, तो आपको मैं Telegram Channel के ऊपर ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है, तो फ्री की चीज मत छोड़ना। Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में सबसे ऊपर पिन किया हुआ है, वहीं पे मैं अपने ग्यारह प्लेयर्स पूरे कैमरास का सभी चीजें टॉस हो जाने का सबसे पहले अपडेट कर दूंगा, जिस टीम से मैं खुद ही सबसे पैसे लगाने वाला हूँ। और Telegram Channel पे हमारे पचास हजार से के करीब लोग पहले ही से ज्वाइन है, तो जाओ अभी ज्वाइन हो जाओ। Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से दे रखा है। यहाँ से बात करो ऑलराउंडिंग ऑप्शन, इसके बाद मैं अपनी टीम में यहाँ से जाने वाला हूँ जिसका नाम है ए रेशब। ए रेशब ने भी आखिरी की जो अपने चौबीस मैचेस के लिए वहां पे इक्कीस विकेट भी लिया हुआ है, प्लस चौबीस मैच के अंदर आपने देखा चार सौ उन्नीस के करीब रन भी बना करके आ रहा है, यानी कि बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों चीज काफी अच्छा करके आ रहा है। अब यहाँ से दो और अच्छे प्लेयर, एक आपको ए बाबू और दूसरा यहाँ से एन बाबू।
एन बाबू का जो रिकॉर्ड है बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों चीज से काफी अच्छा है, लेकिन बॉलिंग से मेन है। सेवनटीन मैचेस जो आखिरी खेला चौबीस विकेट लेकर के आ रहा है, प्लस सेवनटीन मैच के अंदर करीब करीब आपको वन एटी सेवन के करीब रन बना करके आ रहा है। लेकिन ये बाबू का रिकॉर्ड इससे बहुत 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 अच्छा देखने को मिलेगा। आखिरी के उन्नीस मैच के अंदर करीब करीब आपको बाईस विकेट भी लेकर के आया हुआ है, प्लस उन्नीस मैच के अंदर करीब करीब आपको टू एटी सिक्स के करीब रन बना करके आ रहा है। एवरेज काफी अच्छा रिकॉर्ड, लेकिन फिर भी मैंने इसको जिस तरीके से खेलते हुए नजर आया है आखिरी सीजन में, मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये रिकॉर्ड कहाँ का है, क्योंकि बीस ओवर के जो आखिरी मैंने बाईजूस की सीरीज इसकी कवर किया था, ना ही ये बल्लेबाजी अच्छी कर पा रहा था ना ही बॉलिंग। चार मैचेस खेले थे उसमें से दो मैचेस में तो बुरी तरीके से फ्लॉप हुआ था। एक मैच ऐसा गया था जहाँ पे इसको बॉलिंग से तीन विकेट मिले थे और एक मैच इसको बॉलिंग से एक विकेट मिला था। बल्लेबाजी से एक ही ऐसा मैच गया था जहाँ पे इसने चौदह रन बनाए थे, बाकी सभी मैचेस में फ्लॉप हुआ था। एक यही रीजन है कि मैं इसको अपनी टीम में लेकर के नहीं चल रहा हूँ। बाकी विघ्नेश और ए बाबू, इन दोनों का ही रिकॉर्ड काफी शानदार है। ज्यादा अच्छा ये बाबू का है तो इसको आप, आपको अपनी चार से पांच जीएल टीम में रखना ही रखना है। इसके बाद मैं अपनी टीम में एक कृष्णन के साथ जाऊंगा। एक कृष्णन ने आखिरी से अपने पंद्रह मैचेस के लिए वहां पे अठारह के करीब विकेट लेकर के आ रहा है। और बल्लेबाजी से भी इसका रिकॉर्ड काफी अच्छा है, तो मैं इसको अपनी टीम में पिक करके चलूंगा। उसके बाद यहाँ से और एक अच्छा ऑप्शन है जिसका नाम आपको यहाँ से हम रबिन देखने को मिलेगा। एक ही मैच का मेरे पास इसका एवरेज रिकॉर्ड है जिसमें इसने बयालीस रन की बल्लेबाजी से पारी खेल करके आया हुआ है। बाकी बॉलिंग से ज्यादा कोई रिकॉर्ड है नहीं मेरे पास। आखिरी मैच जो इसने मेरे पास जो रिकॉर्ड है उस हिसाब से एक मैच खेला था, वहां पे एक ओवर ही बॉलिंग करके आया हुआ है। तो बल्लेबाजी के हिसाब से आपको अपनी टीम में ज्यादा पिक करके चलने की कोशिश करना चाहिए। वहीं बॉलिंग ऑप्शन की बात करूं तो नंबर वन चॉइस रहेगा, यहाँ पे मैं ज्यादा रिस्क नहीं लूंगा। ए रमेश के साथ जाऊंगा जिसका बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी से भी रिकॉर्ड काफी अच्छा है। आखिरी के सोलह मैच के अंदर करीब करीब आपको 193 के करीब रन भी बनाकर क्या रहे, प्लस सोलह मैच के अंदर चौदह विकेट भी लेकर के आ रहे हैं। तो बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों के हिसाब से आ रहा हूँ। एम निदेश की बात करें बॉलिंग अगर इसको चार ओवर पूरा मिलेगा तो विकेट टेकर बॉलर है, मेन बॉलर इस टीम का बन सकता है। टीआरसी की टीम का जीतने की भी चांसेस ज्यादा है, तो मैं इसी के साथ अपनी टीम में पिक करके चलने वाला हूँ। उसका यहाँ से फरीज के साथ जाऊंगा, यहाँ पे मैं कोई ज्यादा रिस्क नहीं लूंगा। अगर आप रिस्क लेना चाहते हो, अगर आप अपनी टीम में रिस्क लेना चाहते हो तो यहाँ से पी पुधुर के साथ जा सकते हो जिसका रिकॉर्ड काफी अच्छा है। बाकी अगर कोई ऐसा दिखेगा जो कि प्लेइंग इलेवन में दिखेगा और उसका रिकॉर्ड अच्छा होगा तो वो चीज मैं अपने Telegram Channel को अपडेट कर दूंगा। Telegram Channel पे ज्वाइन जरूर हो जाना, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपसे दिया हुआ, वहीं पे मैं अपनी फाइव टीम शेयर कर दूंगा। बात कर लेते हैं अपने कैपेसिटी वाइज कैपेसिटी की, मैं इस मैच से किसको बनाने वाला हूँ। उससे पहले बता दूं आखिरी के पांच छह महीनों से मैं अपना पूरा पैसा जो है सिर्फ और सिर्फ इलेवन चैलेंजेस ऐप के ऊपर लगा रहा हूँ। इसका सबसे बड़ा रीजन है फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन आपको सबसे ज्यादा लो एंट्री फीस जो है इलेवन चैलेंजेस ऐप के ऊपर ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप मेरे कहने पे बस एक बार अपने हजार रुपए लगा करके देखो, बिना हारे आपके सौ रुपए बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ एंट्री फीस के रुपए। दस हजार रुपए इन्वेस्टमेंट करोगे तो बिना हारे आपके एक हजार रुपए बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ एंट्री फीस के रुपए। उसके भी ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट के बीच में बोनस के भी पैसों का यूज करने मिलेगा सारे कॉन्टेस्ट के ऊपर। तो अगर आपको लो एंट्री फीस चाहिए हो या फिर लो कॉम्पिटिशन लेवल चाहिए हो या फैंटेसी दुनिया आपका लॉस हुआ तीनों से किस भी कंडीशन में मेरे कहने पर एक बार इलेवन चैलेंजेस ऐप को अपना ज्यादा से ज्यादा पैसा लगाना शुरू कर दो। इलेवन चैलेंजेस ऐप का लिंक है अपने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में सबसे ऊपर पिन किया हुआ है, तो जाओ अभी का भी डिस्क्रिप्शन में जाओ, मेरे कहने पे डाउनलोड करो और एक बार खेलना शुरू कर लो।
और यहाँ के यूट्यूबर्स को टारगेट करूंगा, जिससे कि भाई टीम के इलेवन चैलेंजेस पे जीतने के चांसेस ज्यादा रहेंगे एज कंपेयर टू दूसरे एप्लीकेशन के हिसाब से। बात करें अपने कैपेसिटी वाइज कैपेसिटी की, तो मैं यहाँ से अपने कैपेसिटी बसीस के साथ जाऊंगा, वाइस के मैं यहाँ से वी गोविंद के साथ जाऊंगा। इसके अलावा आपके यहाँ से एन बाबू अच्छा ऑप्शन रहेगा, ये ऋषभ भी अच्छा ऑप्शन रहेगा। ये दोनों प्लेयर्स को आप अपनी कैपेसिटी और वाइस कैपेसिटी की चॉइस से रख सकते हो इस मैच के लिए। उम्मीद है दोस्तों एक प्ले का पूरा एनालिसिस बता दिया जिसका आप नाम भी नहीं जानते होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो और निकल लाइनअप आने का हमारी फाइव टीम से टेलीग्राम से ज्वाइन होना मत भूलना। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में दे रखा है। मिलते हैं अगली वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। उसके अलावा आपको इलेवन चैलेंजेस या फिर कुबेरा ऐप से लेकर के फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम है तो बिना कोई सोचे हमारे Instagram पे एक मैसेज कर देना। Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, एक घंटे के अंदर आपका प्रॉब्लम सोल्यूशन करा के दे दूंगा।